दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करेन्ट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हर जुबां पे एक दिन तेरा ही नाम होगा, हर कदम पे तेरे दुनिया का सलाम होगा, हर मुसीबत का सामना करना तू डट कर, तू देखना समय तेरा भी गुलाम होगा। Good morning friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 22 जनवरी और स्टार्ट करते हैं आज के करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स के वीडियोस मिलता रहे। अगर ये वीडियो पसंद आए आपको तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करें। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए सभी मित्रों के साथ, जो भी आपके फ्रेंड्स तैयारी करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हर एक गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सिंगापुर में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ का पच्चीस हज़ार डॉलर का महिला टूर्नामेंट किसने जीता है? तो ये जीता है दोस्तों अंकिता रैना ने, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, भारत की अंकिता रैना ने 20 जनवरी को सिंगापुर में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ के पच्चीस हज़ार डॉलर के महिला टूर्नामेंट जीत हासिल की है। और उन्होंने दोस्तों फाइनल मैच में नीदरलैंड की विश्व नंबर 122 अरांसा रस को हराया है, ठीक है, अरांसा रस को। और यह इस सत्र में उनका पहला और कैरियर का आठवां एकल खिताब था, ठीक है। तो सिंगापुर में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ का महिला टूर्नामेंट किसने जीता है? अंकिता रैना, ठीक है, भारत की अंकिता रैना ने किसको हराया इन्होंने? विश्व नंबर 122 अरांसा रस को हराया है, ठीक है, फाइनल में नीदरलैंड के हैं ये, तो ये आप याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। किस राज्य ने मधु बाबू पेंशन योजना के तहत सामाजिक सुरक्षा पेंशन में दो सौ रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की घोषणा की है? दोस्तों ये किया है ओडिशा ने, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ओडिशा ने। देखिए दोस्तों 19 जनवरी 2019 को ओडिशा सरकार ने मधु बाबू पेंशन योजना के तहत सामाजिक सुरक्षा पेंशन में दो सौ रुपये प्रति माह बढ़ोतरी की घोषणा की है। और इस योजना से दोस्तों लगभग 48 लाख बुजुर्ग, विधवा और निराश्रित महिलाएं लाभान्वित होंगी, ठीक है। और पेंशन धारकों को तीन सौ रुपये के मुकाबले पाँच सौ रुपये प्रति माह की इसमें संशोधित पेंशन अब मिलेगी, जबकि अस्सी वर्ष से अधिक आयु के व्यक्तियों को पाँच सौ रुपये के बजाय सात सौ रुपये प्रति माह इसमें पेंशन मिलने लगेगी। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा, मधु बाबू पेंशन योजना के तहत सामाजिक सुरक्षा पेंशन में दो सौ रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी कौन से राज्य ने की है? ओडिशा गवर्नमेंट ने। ओडिशा का कैपिटल है भुवनेश्वर, ओडिशा के गवर्नर है गणेशी लाल, सीएम है नवीन पटनायक। ओडिशा में भारत की सबसे जो बड़ी तटीय झील चिल्का झील है ओडिशा में स्थित है, याद रखिएगा। हीराकुंड जो बांध परियोजना है ये महानदी ओडिशा में स्थित है, ठीक है। तो इतने फैक्ट आप याद रखिएगा ओडिशा से रिलेटेड। ओडिशा का जो नृत्य है ओडिसी है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
एंड्री रजोलिना ने 19 जनवरी को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? तो एंड्री राजोलिना ने दोस्तों 19 जनवरी को मेडागास्कर मेडागास्कर के राष्ट्रपति के रूप में शपथ इन्होंने ग्रहण की है। मेडागास्कर की उच्च संवैधानिक अदालत ने उन्हें 8 जनवरी को 55.66 परसेंट मतों के साथ राष्ट्रपति चुनाव विजेता घोषित किया था। वह 2009 से 2014 तक मेगा मेडागास्कर के राष्ट्रपति थे, ठीक है। दोस्तों आपको बता दें कि मेडागास्कर की राजधानी क्या है? अंटाननरिवो है और इसकी मुद्रा है मालागासी एरियरी। राजधानी क्या है? अंटान रिवो और इसकी जो करेंसी है वो है मालागासी एरियरी, ठीक है। तो आप याद रखिएगा एनरी राजोलिना 19 जनवरी को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? मेडागास्कर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रवासी भारतीय दिवस के पंद्रहवें संस्करण का उद्घाटन कहाँ किया गया है? दोस्तों प्रवासी भारतीय दिवस के पंद्रहवें संस्करण का उद्घाटन किया गया है यूपी के वाराणसी में, ठीक है। पंद्रहवें संस्करण का उद्घाटन 21 जनवरी को 2019 में यूपी के वाराणसी में किया गया। और प्रवासी भारतीय दिवस के पंद्रहवें संस्करण की विषय वस्तु क्या है? नए भारत के निर्माण में भारतीय प्रवासियों की भूमिका, ठीक है। क्या है इसका विषय वस्तु, थीम क्या है? नए भारत के निर्माण में भारतीय प्रवासियों की भूमिका। और भारतीय मूल के कई वैश्विक नेता जिसमें मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रवीण कुमार जगन्नाथ शामिल हैं, इसमें आयोजन में भाग लेंगे, ठीक है। तो आप याद रखिएगा पंद्रहवां प्रवासी भारतीय संस्करण का उद्घाटन किया गया है यूपी के बनारस में। याद रखिएगा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपके आगामी एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है। अगर इस वीडियो से आपको हेल्प मिलती हो, आपको लगता हो कि ये आपके लिए हेल्पफुल है, प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें। इस वीडियो को टारगेट लाइक से आज का अठारह हज़ार का, तो फटाफट वीडियो लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर फाइव है, दुनिया के सबसे वृद्ध व्यक्ति जापान के मसाजो नोनका का 20 वर्ष की आयु में निधन, 20 जनवरी को निधन हो गया, उनकी उम्र क्या थी? दोस्तों उनकी उम्र थी 113 वर्ष, ठीक है। देखिए दोस्तों दुनिया के सबसे वृद्ध व्यक्ति जापान के मसाजो नोनका का 20 जनवरी को 113 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। उन्हें दोस्तों अप्रैल 2018 में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड द्वारा आधिकारिक रूप से दुनिया के सबसे वृद्ध पुरुष के रूप में मान्यता दी गई थी। और उनका जन्म दोस्तों हुआ था 25 जुलाई 1905 को। और जापान में दोस्तों दुनिया की सबसे अधिक जीवन प्रत्याशाओं में से एक है और यहाँ कई व्यक्ति हैं जिन्हें सबसे वृद्ध व्यक्तियों के रूप में मान्यता दी गई है, ठीक है। तो दुनिया के सबसे वृद्ध व्यक्ति जापान के मसाजो नोनका का 20 जनवरी को निधन हो गया, उनकी उम्र क्या थी? 113 वर्ष। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यूनेस्को द्वारा किस शहर को 2020 के लिए विश्व राजधानी के रूप में घोषित किया गया है? तो किया गया है दोस्तों रियो डी जेनेरियो को, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों यूनेस्को ने घोषणा की है कि ब्राज़ील का शहर रियो डी जेनेरियो 2020 के लिए विश्व राजधानी होगा। और दोस्तों आपको बता दें कि यूनेस्को और इंटरनेशनल यूनियन फॉर आर्किटेक्ट्स द्वारा पिछले वर्ष नवंबर में एक साथ शुरू किए गए कार्यक्रम के तहत ये उपाधि पाने वाला पहला शहर होगा रियो डी जेनेरियो। और यह शहर जुलाई 2020 में international union of architects congress की मेजबानी करे, इसे तीन, हर तीन वर्ष में आयोजित किया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है यूनेस्को की, तो U N E U N E S C O, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? फुल फॉर्म होता है इसका the United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, ठीक है, यूनेस्को।
तो ये यूनेस्को किस शहर को 2020 के लिए विश्व राजधानी के रूप में घोषित किया है? किया है रियो डी जेनेरियो को। यूनेस्को के दोस्तों मुख्यालय कहाँ पे है? यूनेस्को का मुख्यालय दोस्तों पेरिस, फ्रांस में, ठीक है? पेरिस, फ्रांस में इसका मुख्यालय है, आप याद रखिएगा, ठीक है? चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। तेईस से पच्चीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक द्वितीय विश्व एकीकृत चिकित्सा संगोष्ठी दो हज़ार उन्नीस कहाँ आयोजित की जाएगी? तो की जाएगी गोवा में। कहाँ पे? गोवा में, ठीक है। देखिए दोस्तों, होम्योपैथिक चिकित्सा उत्पादों के विनियमन, वैश्विक सहयोग को आगे बढ़ाने पर दूसरी विश्व एकीकृत चिकित्सा संगोष्ठी दो हज़ार उन्नीस गोवा में तेईस से पच्चीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस तक आयोजित की जाएगी। और इस संगोष्ठी का आयोजन आयुष मंत्रालय के अंतर्गत केंद्रीय होम्योपैथी अनुसंधान परिषद द्वारा किया जा रहा है। इस संगोष्ठी के विषय विनियामक सहयोग, न्यूनतम विनियामक और कानूनी मानकों पर विचार है, ठीक है। तो द्वितीय विश्व एकीकृत चिकित्सा संगोष्ठी दो हज़ार उन्नीस कहाँ आयोजित की जाएगी? गोवा में। अगला क्वेश्चन है, एपीजे कोलकाता साहित्यिक समारोह में वुमेन्स वॉइस अवार्ड किसने प्रदान की, किसे प्राप्त, किसने प्राप्त किया है? तो दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा रंजन मुरली, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों, अमेरिकी निवासी भारतीय कवि रंजनी मुरली को 20 जनवरी को एपीजे कोलकाता लिटरेरी फेस्टिवल में वुमेन्स आई वॉइस अवार्ड मिला है। इस पुरस्कार का उद्देश्य भारत में महिलाओं द्वारा रचनात्मक लेखन को मान्यता देना और प्रोत्साहित करना और उनके लेखन के प्रकाशन का समर्थन करना, ठीक है। और दोस्तों, रंजनी मुरली कविताओं की पहली किताब ब्लाइंड स्क्रीन जुलाई 2017 में प्रकाशित हुई थी, ठीक है। तो एपीजे कोलकाता साहित्यिक समारोह में वुमेन्स वॉइस अवार्ड किसने प्राप्त किया है? रंजनी मुरली। संयुक्त अरब अमीरात के उन्नत सामग्री केंद्र द्वारा पहले सामग्री अनुसंधान के लिए शेख साउद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार किसे चुना गया है? किया गया है दोस्तों सी एन आर राव को, ठीक है। देखिए दोस्तों, वैज्ञानिक और भारत रत्न प्राप्तकर्ता सी एन आर राव को संयुक्त अरब अमीरात के उन्नत सामग्री केंद्र द्वारा पहले सामग्री अनुसंधान के लिए शेख साउद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुना गया है। पुरस्कार में एक पट्टिका और एक पदक और एक लाख अमेरिकी डॉलर का नगद पुरस्कार इसमें शामिल है। और यह पुरस्कार दोस्तों 25 फरवरी 2019 को संयुक्त अरब अमीरात में उन्नत सामग्री पर अंतर्राष्ट्रीय कार्यशाला में प्रस्तुत किया जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन, नेशनल रिकॉनाइसेंस ऑफिस उपग्रह नामक एक जासूसी उपग्रह को कक्षा में प्रक्षेपित किया गया, वह किस देश का है? तो वह दोस्तों यूएसए का, ठीक है, अमेरिका का। देखिए दोस्तों 19 जनवरी को कैलिफोर्निया में नेशनल रिकॉनाइसेंस ऑफिस नामक एक अमेरिकी जासूसी उपग्रह को कक्षा में प्रक्षेपित किया गया है। इस उपग्रह को शक्तिशाली डेटा फोर हैवी रॉकेट पर लॉन्च किया गया था, ठीक है। देखिए दोस्तों, नेशनल रिकॉनाइसेंस ऑफिस अमेरिकी खुफिया उपग्रहों के लिए जिम्मेदार है। अतीन बंदोपाध्याय का जनवरी 2019 में निधन हो गया। वह प्रसिद्ध क्या थे? तो वे प्रसिद्ध थे लेखक, ठीक है, लेखक थे। बंगाली लेखक अतीन बंदोपाध्याय का 19 जनवरी 2019 को निधन हो गया।
उन्हें लघु कथाओं और पंचशती गल्प के संकलन के लिए दो हज़ार एक में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, ठीक है। पंचशती गल्प। नंबर ट्वेल्थ है दोस्तों, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2019 में 228 पदक के साथ किस राज्य ने पदक तालिका में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो ये किया है महाराष्ट्र ने, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों 20 जनवरी को पुणे में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का समापन हुआ है और महाराष्ट्र जो है 228 पदक के साथ पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा। सेकेंड नंबर पर हरियाणा और थर्ड नंबर पर दिल्ली। दोस्तों महाराष्ट्र ने 25 स्वर्ण पदक के साथ general championship of Khelo India 2019 हासिल किया और खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन युवा मामलों और खेल मंत्रालय द्वारा किया गया था, ठीक है। तो महाराष्ट्र ने टोटल 228 पदकों के साथ नंबर वन पर, सेकंड पर हरियाणा, थर्ड पर दिल्ली। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। आसियान और भारत के पर्यटन मंत्रियों के साथ बैठक कहाँ आयोजित की गई? वियतनाम में आयोजित की गई। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं आज का सवाल हमारा क्या है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। साथ ही साथ मानवाधिकार आयोग के बारे में पूरी डिटेल लिखना है। यदि आपने कल की करेन्ट अफेयर्स वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे लोग जरूर देख लें दोस्तों। साथ ही आप डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स वीडियो जरूर देखा करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।